नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे permethrin lotion और क्रीम के बारे में। permethrin lotion और क्रीम कौन सी बीमारी में दिया जाता है, डॉक्टर द्वारा ये कब प्रिस्क्राइब किया जा सकता है, साथ ही साथ इसको लगाने का सही तरीका क्या है। अगर आप गलत तरीके से लगाते हो तो इसके अच्छे रिजल्ट आपको नहीं मिलते हैं, तो लगाने का सही तरीका आपको पता होना चाहिए और इसको लगाने के बाद क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, इसकी सावधानियां क्या रखनी चाहिए। अगर कोई बच्चा इसको लगा लेता है या खा लेता है तो उसका फर्स्ट एड ट्रीटमेंट क्या होता है, पूरी डिटेल से permethrin lotion और क्रीम के बारे में हम बात करने वाले हैं। मैं हूं आपका होस्ट प्रजापति विकास और आप देख रहे हैं Jenny education YouTube channel. Channel पर आप नए हो दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। चलिए बात करते हैं permethrin lotion और क्रीम के बारे में। permethrin lotion और क्रीम दोस्तों मार्केट में अलग-अलग ब्रांड नेम से मिलता है। हो सकता है कि आपके एरिया में अलग ब्रांड नेम चलती हो, क्योंकि ब्रांड नेम डॉक्टर के अनुसार और जो एरिया है उसको अनुसार बदलती रहती है। तो अब बात कर लेते हैं इसके उपयोग के बारे में, कौन-कौन सी बीमारी में ये permethrin lotion या जो क्रीम है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जा सकती हैं। सबसे पहला इसका उपयोग होता है scabies के ट्रीटमेंट में। जब भी scabies का इन्फेक्शन होता है तो उसके इलाज में ये जो क्रीम और लोशन है ये डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। अब होता क्या है शरीर में, देखिए scabies का जब भी इन्फेक्शन होता है तो पूरे शरीर में खुजली होने लगती है और ये खुजली ज़्यादातर नाइट के टाइम ज़्यादा होती है, जैसे कि अंडर आर्म्स में, हाथ में, हाथों की जो कलाई है उसमें, प्राइवेट पार्ट्स में और पूरे शरीर में खुजली होने लगती है। तो इस खुजली को रोकने के लिए ये जो permethrin cream और लोशन है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। इसके अलावा जब भी सिर में लाइस ज़्यादा होने लगती है या जिसको जुएँ पड़ जाती है, जुएँ ज़्यादा पड़ जाती है, तो उसके इलाज में भी permethrin lotion डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही साथ परमेथ्रिन इंसेक्टिसाइड है, तो इसका जो उपयोग है जब भी इंसेक्ट को मारने के लिए, यानी शरीर में जब भी इंसेक्ट का इन्फेक्शन होता है तो उसको मारने के लिए permethrin lotion या जो क्रीम है डॉक्टर द्वारा दी जा सकती है। अब बात करते हैं इसके लगाने के तरीके के बारे में, फिर हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इसको लगाने का सही तरीका क्या है, अगर आप गलत तरीके से लगाते हो तो इसके अच्छे रिजल्ट आपको नहीं मिलते हैं। तो लगाने का सही तरीका आप समझिए। जिनको ये इंसेक्ट का इन्फेक्शन हुआ है या जुएँ पड़ गई है या फिर जो scabies का इन्फेक्शन हुआ है, तो उनको क्या करना है, पूरे शरीर पे permethrin lotion या जो क्रीम है वो लगानी है। पूरे शरीर पे लगाने के बाद फेस को अवॉइड करना है, फेस पर आपको नहीं लगाना है, जिसमें नाक में, मुंह में, आँख में और कान में ये जो लोशन है नहीं लगाना है, जो क्रीम है वो नहीं लगानी है, इनको ये अवॉइड करना है। फिर क्या करना है, ये जो लोशन और क्रीम है नहाने के बाद लगानी है दोस्तों, और इसको आठ से दस घंटे तक लगा रहने देना है, इसको साफ़ नहीं होने देना है। जितनी ज़्यादा देर तक ये लगा रहेगा उतने अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। फिर क्या करना है, गर्म पानी से नहाना है और जो कपड़े हैं उनको भी गर्म पानी से वॉश करना है, धूप में सुखाना है और उसको प्रेस करके ही पहनना है। और घर में जो भी मेंबर है उनको इन्फेक्शन ना हो, उनके भी scabies का इन्फेक्शन ना हो, उनको रोकने के लिए उनको अलग रहना है, उनको अपने कपड़े अलग रखना है, गर्म पानी से कपड़े धोने हैं, धूप में सुखाने हैं और प्रेस करके पहनना है। इसके बाद जब भी अगर सिर में जुएँ पड़ जाती है तो उसके लिए क्या करना है, नहाते समय ये जो लोशन या जो क्रीम है ये लगाया जाता है, ज़्यादातर लोशन लगाया जाता है। शैम्पू करने के बाद इसको लगा देना है सिर में और पाँच से दस मिनट तक इसको लगा रहने देना है, फिर इसको धो देना। तो इस प्रकार से जो लोशन है वो लगाया जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो जो permethrin lotion के साइड इफ़ेक्ट है उनमें कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, जैसे कि जब भी आप इसको शरीर पर लगाते हैं तो वहाँ पर रेडनेस हो सकती है, स्वेलिंग हो सकती है और ईचिंग हो सकती है। तो ये कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर ज़्यादा देर तक ये देखने को मिलते हैं, ज़्यादा ही ईचिंग हो रही है, रेडनेस हो रही है, स्वेलिंग हो रही है या फिर अदर कोई एलर्जिक रिएक्शन आपको देखने को मिलती है, तो आपको तुरंत डॉक्टर से सलाह लेनी है, उनसे कंसल्ट करना है। अब बात कर लेते हैं इसकी सावधानियों के बारे में, क्या-क्या सावधानी आपको रखनी है। तो जब भी ये लोशन और क्रीम आप लगाते हो तो फेस को अवॉइड करना है, नाक में नहीं जानी चाहिए, मुंह में नहीं जानी चाहिए, आँखों में नहीं जानी चाहिए, साथ ही साथ कान में ये नहीं जानी चाहिए, यानी पूरे फेस को आपको अवॉइड करना है। सिर में आप लगा सकते हो और पूरे शरीर में आप लगा सकते हो। अब बात कर लेते हैं अगर कोई बच्चा इसको गलती से खा लेता है तब क्या करना है। बाई चांस अगर कोई गलती से बच्चा खा लेता है तो उसको उल्टी करवानी होती है। फर्स्ट एड ट्रीटमेंट में यही होता है कि जो उसने खा लिया है सबसे पहले उसको उल्टी करवाई जाए, फिर जल्दी से आपको हॉस्पिटल जाना है, डॉक्टर को दिखाना है ताकि फर्दर इसका ट्रीटमेंट किया जा सके। तो इस प्रकार से आपको बताया मैंने दोस्तों कि जो permethrin lotion और क्रीम है किस प्रकार से यूज़ किया जाता है, कौन से बीमारी में देते हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, किस तरीके से लगाते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा और आप सभी दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करूँगा बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी है, वरना आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। सो वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखेगा, ऐसे ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।